आज के इस गरिमामय कार्यक्रम के मुख्य अतिथि परम श्रद्धेय सम्माननीय हमारे मार्गदर्शक, पथ प्रदर्शक, चिंतक, विचारक, हमारे मेंटर डॉक्टर यशदेव जी शास्त्री साहब, मंच पर उपस्थित Patanjali Gramodhyog nyas के मुख्य कार्यकारी अधिकारी और एक जुझारू व्यक्तित्व के धनी मंचासीन परम श्रद्धेय सम्माननीय राकेश जी कुंडू साहब, और समय की बाध्यता है, मैं सबको एक साथ ही मैं, अ, जो है मेरे उद्बोधन में शामिल कर देता हूं, और उपस्थित भाइयों और बहनों, गुरुजी के व्यक्तित्व के लिए कुछ पंक्तियां कहना चाहूँगा कि जिंदा रहने की ये तौफीक उठाए रखना, जिंदा रहने की ये तौफीक उठाए रखना, दर्द की आंच को मुट्ठी में दबाए रखना। जिंदा रहने की ये तौफीक उठाए रखना, दर्द की आंच को मुट्ठी में दबाए रखना। और ये भी होता है किसी घोर तपस्या की तरह, और ये भी होता है किसी घोर तपस्या की तरह, अरे तेज आंधियों में चरागों को जलाए रखना। कितनी भी विपरीत परिस्थितियां हैं, परंतु गुरुजी के मार्गदर्शन में हम सब Patanjali Gramodhyog nyas के हम सब सिपाही हैं। आप अपने आप को डीलर मत मानिए, भगवान के आप पर बड़ी असीम कृपा है। स-, 125 करोड़ में से आप 1200-1400 लोग इस तपोभूमि पे पहुंच पाए हो, और वो तभी पहुंच पाए हो जब स्वामी जी की, गुरु जी की और भगवान की आप पर असीम, आप अपने आप पे गौरवान्वित हो सकते हो और शानदार तालियां अपने लिए बजा सकते हो। पीछे वाले भी तो सुस्ती आ गई है। और गुरु जी के लिए चार पंक्तियां और कहना चाहूंगा कि हम फकीरों से जो भी चाहे वो दुआ ले जाए। हम फकीर से मतलब है जो देता है, सबको देता है, देता है, देता है, देता है, खुद कुछ नहीं रखता, देता है। हम फकीरों से जो भी चाहे वो दुआ ले जाए, फिर न जाने कहीं हम कोई हवा ले जाए। और हम सरे राह लिए बैठे हैं एक चिंगारी, हम सरे राह लिए बैठे हैं एक चिंगारी, अरे जिसका भी दिल चाहे अपने चरागों को जला ले जाए। जिसके भी चरागों को रोशनी नहीं है, यहां से ले जाए रोशनी। मुझे 10 मिनट का समय दिया गया है। देखिए, फीड सप्लीमेंट पशुओं को भी ज़रूरी है और कुछ सप्लीमेंट आपके दिमाग को भी ज़रूरी है। पहले आपके दिमाग के सप्लीमेंट की 2-3 मिनट बात करता हूं। देखिए भाई, इस व्यवसाय को दिल से करना है, दिमाग से नहीं करना। जो आदमी इस व्यवसाय को दिल से करेगा वो आगे बढ़ेगा, जो दिमाग से करेगा उसको उतनी सफलता नहीं मिलेगी। दुकान पर ग्राहक आया, आ गई मुर्गी, ले जाए 10 कट्टे, इस महीने का तो टारगेट पूरा हो जाए, फंस जाए बस, ले जा तू तो ले जा बस, खिलाते ही 2 लीटर दूध की मेरी गारंटी है, ये मार ये मार ये मार। सो नहीं, उसको दोस्त बनाओ, उसको बिठाओ, उसको इसकी जानकारी दो कि उसको ये पशु आहार क्यों खिलाना चाहिए, और आपको उस सब चीज़ों की बिल्कुल नॉलेज होनी चाहिए कि कौन सा पशु आहार कितने दूध देने वाले पशु को देना चाहिए, कौन सा किसको क्या देना चाहिए, क्या नहीं देना चाहिए, ये सारी नॉलेज आपको होनी चाहिए। तो पर्सनैलिटी के दो भाग होते हैं, एक इनर पर्सनैलिटी, एक आउटर पर्सनैलिटी। तो आपके अंदर का जो विश्वास है वो आपको आगे ले जाएगा। आप, आपकी सेल्फ इमेज कैसी है, आप अपने बारे में क्या सोचते हैं, दुनिया आपके बारे में वही सोचती है जो आप अपने बारे में सोचते हैं। आप कभी सुबह नहा के जब बाल बनाते हैं, दर्पण के सामने खड़े होके अपनी तारीफ करते हैं? करते हैं क्या? हाँ या ना? भाई ऐसा बोलते हैं कि अरे राधे श्याम, भगवान ने तेरे को बड़ा शानदार बनाया यार, बस मजा आ गया आज, देखो खूब काम करते हैं। ऐसा बोलते हो अपने आप को? या ऐसे बोलते हो कि बस सुबह होती है शाम होती है, जिंदगी यूं ही तमाम होती है, ऐसे बोलते हो? अरे होते हैं जिनके हौसले, होते हैं जिनके हौसले मिलते हैं उनको रास्ते। दोस्तों ये दुनिया नहीं है बुज़दिलों के वास्ते। जो कमजोर दिल है ना, जिनमें सेल्फ इमेज नहीं है, अपने आप को किसी हीरो से कम नहीं समझो। Walk like a hero, talk like a hero, think like a hero, dress up like a hero and work like a hero. सफलता आपके पीछे भागेगी। ये कुछ दो चार बातें मैं आपको कहना चाह रहा था। और किसी भी काम को करने में तात्कालिक थोड़ा सा दिक्कत रहती है, तो उसके लिए किसी ने कहा है कि जब टूटने लगे हौसले तो बस ये याद रखना, बिना मेहनत के तो हासिल कोई ताज नहीं होता, और ढूंढ लेना अंधेरों में भी मंजिलें अपनी, और एक छोटा सा जुगनू किसी रोशनी का मोहताज नहीं होता, वो तो खुद अपने अंदर से रोशनी पैदा करता है। भारत माता की। संख्या बल कम है लेकिन अपने को पीछे नहीं रहना है भाई। भारत माता की। एक बार सब मिलके बोलो भारत माता की। धन्यवाद।